नमस्कार बच्चों, आज हम विज्ञान विषय का एक टॉपिक हमारी पृथ्वी पर चर्चा करेंगे। हम सभी जानते हैं, भली भांति परिचित हैं कि हमारी पृथ्वी कैसी है। इस पर और हम किन किन बिंदुओं पर चर्चा करेंगे उसको हम देखते हैं। प्रथम बिंदु जो आज हमारी चर्चा का शामिल है वह है पृथ्वी की संरचना, कि पृथ्वी की संरचना उसका बनावट कैसा है। दूसरा बिंदु है आंतरिक संरचना, मतलब पृथ्वी की अंदर की संरचना कैसी है। और तीसरा बिंदु है पृथ्वी के परत या पृथ्वी की परत, पृथ्वी में उसका परत, बाहरी परत, मध्य परत, आंतरिक परत कैसे है, इस पर हम चर्चा करेंगे। तो चलिए आज की चर्चा हम शुरू करते हैं। पृथ्वी की संरचना हम जानते हैं कि बाहरी जो संरचना है वह हमें गोल दिखाई देता है और पृथ्वी की संरचना बाहरी रूप से गोल होता है। पृथ्वी की अंदर की संरचना की बात करें तो मुख्य रूप से यह तीन भागों से या तीन अंगों से मिलकर बना होता है या प्रधान अंग होते हैं हम कह सकते हैं। जो ऊपरी सतह होती है उसे हम Bhuparpati या क्रस्ट के नाम से जानते हैं। मध्य स्तर मेंटल या Prvaar के नाम से भी हम जानते हैं और आंतरिक स्तर जो Crod के नाम से या कोर के नाम से जानते हैं। जो Crod होता है उसमें उसे धात्विक Crod भी या उसमें धात्विक जो धातु होते हैं उसकी बहुलता होती है, इसलिए उसको धात्विक Crod के नाम से भी हम जानते हैं। पृथ्वी के कुल आयतन का पाँच शून्य दशमलव पाँच भाग जो होता है वह Bhuparpati का है, जबकि तिरासी भाग में मेंटल विस्तृत होता है और बाकी भाग Crod का होता है। आगे जो हमारा चर्चा का बिंदु है वह है उसका आंतरिक संरचना। हम पृथ्वी की आंतरिक संरचना की बात करें तो यह एक परत के रूप में या शल्क के रूप में होता है। जैसे हम प्याज को सभी देखे हैं, हम सभी ने प्याज को देखा है कि प्याज को जब हम छीलते हैं तो अलग-अलग परत या लेयर के रूप में एक-एक परत निकलता है। तो पृथ्वी भी उसी प्रकार का इसका संरचना होता है, आंतरिक संरचना। सबसे ऊपर का परत जो होता है वह Bhuparpati एक ठोस परत होता है। जो मध्यवर्ती परत मेंटल या Prvaar जो होता है वह अत्यधिक गाढ़ी परत होती है और बाह्य Crod तरल होता है तथा आंतरिक Crod जो होता है वह ठोस अवस्था में होता है। इसे हम चित्र के द्वारा और स्पष्ट रूप से समझ सकते हैं। जो हमारे दाएं तरफ का चित्र है वह दिखा रहा है कि किस प्रकार से बाहरी परत जो है Bhuparpati है, बीच का परत मेंटल या Prvaar और आंतरिक परत Crod है। अगर हम पृथ्वी के आंतरिक भागों को काटते जाएं या कल्पना करें कि काटने के बाद हम किस प्रकार से दिखेगा, तो जो हमारे बाएं तरफ का चित्र है इस तरीके से हमारा पृथ्वी का जो परत है अगर Bhuparpati से हम Crod की ओर जाएं तो इस तरीके से हमें दिखाई देता है।
हमारा क्रस्ट, क्रस्ट के बाद मेंटल, मेंटल के बाद जो हमारा Crod रहता है, कोर रहता है, वह आउटर कोर और इनर कोर में विभाजित रहता है। और इसके जो इनर कोर रहता है उसमें मुख्य रूप से लिथियम और निकिल धातु पाए जाते हैं। पृथ्वी की परत और इसको थोड़ा विस्तारित रूप दें तो हमारा पृथ्वी की परत में जो Bhuparpati होता है, Bhuparpati जो होता है पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत है और इसकी गहराई जो होती है औसत एवरेज गहराई 24 किलोमीटर तक है और यह गहराई 5 किलोमीटर से 70 किलोमीटर के बीच बदलती रहती है। <clears throat> समुद्रों के नीचे यह कम मोटी होती है तो महाद्वीपों के नीचे इसका विस्तार अधिक गहराई तक पाया जाता है। सर्वाधिक गहराई पर्वतों के नीचे पाई जाती है और Bhuparpati को भी तीन परतों में बांटा जाता है, अवसादी परत, ग्रेनाइट परत और बेसाल्टिक परत। इस Bhuparpati में ही हमारे विभिन्न प्रकार के जो पेड़ पौधे, वनस्पतियाँ यह सभी पाई जाती है। अगला है पृथ्वी की परत में मेंटल या Prvaar. मेंटल या Prvaar का विस्तार लगभग 2890 किलोमीटर की गहराई तक पाया जाता है या होता है। मेंटल की इस निचली सीमा पर दाब अत्यधिक होता है और मेंटल में संवहनी धाराएं चलती है, जिसके कारण स्थल मंडल की प्लेटों में गति होती है। जो हम जानते हैं सभी कि भूकंप जो आता है वह जो प्लेट पाई जाती है पृथ्वी के अंदर में मेंटल स्तर में टेक्टोनिक प्लेट, उसके ही कारण यह भूकंप आता है पृथ्वी में। तो मेंटल को भी दो भागों में बांटा जाता है, ऊपरी मेंटल और निचला मेंटल। हमारी चर्चा का अगला बिंदु है पृथ्वी के परत के अंतर्गत ही, वह है Crod. Crod का विस्तार मेंटल के नीचे अर्थात 2890 किलोमीटर से लेकर पृथ्वी के केंद्र तक है और किंतु यह भी दो परतों में विभक्त है, बाह्य कोर और आंतरिक कोर या बाह्य Crod और आंतरिक Crod. बाह्य कोर तरल अवस्था में पाया जाता है क्योंकि यह द्वितीयक भूकंपीय तरंगों या एस तरंगों को सोख लेता है, जबकि आंतरिक Crod जो होता है वह ठोस होता है। आंतरिक Crod ठोस होता है, साथ ही साथ पहले भी चर्चा की है कि इसमें निकिल और लोहा जो आयरन धातु होता है उनका बहुतायत पाया जाता है। आंतरिक Crod का खोज 1936 में के ई बुलेन ने किया था और यह ठोस अवस्था में माना जाता है। इन दोनों के बीच की सीमा को बुलेन लेहमन असातत्य कहा जाता है। तो यह है हमारे पृथ्वी की आज की संरचना और पृथ्वी के जो परत पाए जाते हैं उस पर हमने आज चर्चा किया। आशा करता हूँ आज की यह चर्चा आप लोगों को पसंद आई होगी। धन्यवाद।